तो चटपटी भिंडी बनाने के लिए मैंने पहले भिंडी को अच्छे से दोव करके साप करके इस तरह से मैंने कट कर लिया है आप देख सकते हैं तो इसी तरह से मैंने सारी भिंडी को कट कर लिया है अधर मैंने लिया है एक बाउल और मैंने इसमे लिया है चार चमच बेश तो यह बेशन को मैं बावल में डाल दूँगी और इसमें मैं डालूँगी कन फ्लावर आटा चार चम्मज तो बेशन और कन फ्लावर को मैं अची तरह से मिक्स कर लूँगी और फ्रेंड्स यह देखिए मैंने मसाला क्या क्या लिया है मैंने लिया है अमचुर पावडर धनिया पावडर हल्दी पावडर लाल तीखा पावडर कास्वीरी पावडर और जीरा पावडर और स्वाधनुशार नमक तो यह सारे मसाले को मुझे इसी में मिक्स करना है और इधर लिया है मैंने लासुन और अध्रक का फेश्ट इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स करूंगी अब मैं डालूंगी इसमें दो चमच तेल अब देख सकते हैं मैंने दो बड़ा चमच तेल डाल करके इसे भी मिक्स करना है अच्छी तरह और मुझे अपने मिंडी को इसमें डाल देना है प्रेंड तो इसी तरह से मैंने फ्रेंड्स ये दो चमच तेल मैंने विक्स करना देख सकते हैं चमच पांडिलिया था इसमें डाला है और मैं इसी तरह से सारी भुंडी को इस तरह से लपेट लूँगी तरह देख सकते हैं मेरी भुंडी अच्छे से मसाला लग चुका है अब मैंने एक गैस के उपर कड़ाई रखी है कड़ाई में मैं थेल डालती हैं अब देख सकते हैं मैं इस तेल मेरा दरब हो चुका है अभी मैं इसी तरह सारी भुंडी को अलग अलग तरकी जाल दूँगी इस तरह से मेरी भुंडी को मेरे धिरे मैं बल्टी कर लूँगी और बहुत अच्छी बनती है फ्रेंड एक बार आप लोग जरूर बना और ट्राइ करिएगा इसे आप डाल चावल के साथ खाएगे तो बहुत अच्छा लगता है पूरी पराठा किसी चीज के साथ खाईए, बहुत पेस्टी और बहुत अच्छा बनता है, एक बार आत्लों जरू ठ्राइ करिएगा अब देख सकते हैं फ्रेम्स, जेरी मिंदी बन के त्यार हो, इसी तरह मैंने उसरे धान का भी मिंदी डाल दिया है अच्छा पक्राइब एक है इसी तरह से प्रेंड रिल्लीवर के तयार हो चुकी है, तो इसे भी मैं निकार लेती हूँ तो आप देख सकते हैं फ्रेंड मेरी भिंडी बन के तयार हो चुकी है तो चटपटी कुरकुरी भिंडी बन के तयार हो गई है अगर मेरी भिंडी की रेश्पी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक सस्क्राइब जरूर करिएगा फ्रेंड कमेंट ब्लॉक्स में चरूर बताईएगा कि कैसी बनी है थैंक यू फ्रेंड